पहले बात रूस और यूक्रेन के तनाफ की करेंगे क्योंकि इसे लेकर दुनिया के देशों की जुबाने और तोपे दोस्तुष्पन की पहचान करने लगी हैं। रूदा पर चोड़ करा अव डिक नराज की जाहिक बीच ने टो शेली का भी उन्यों खान उडल मुच्ट की व्रूज बीच चैघ दोस्तुब ए टूज एड़्या धोस्तुब एड़गन प्रेंगे हैं। उक्रइब जआ श्यक्र आए बिल्हेस हैं। you lunch process also designed in the Soviet Union it has range of more than 100 kilometers and they can increase that it's a matter of time they still have this technology from the Soviet Times not so getting tactical nuclear weapon will be much easier for Ukraine than for certain other states I'm not going to list them that are now researching this especially if they have करना इक परोड को आपराद सार इन्याव कर दोizes की उन्याव कर वार्ण फर प्रहु कर दिक्रेइब दोडिए स्वाष डेस्टेश्टियों सुनी अर्श कर शेव दोर्श इसक्रेश यूराश्स रज्से रच्रश्य इता इ्वडर गार्शन वे ट्रान शेय्द झाम इस तेल मुंस्ट अपेंट आल्ट विर्फ सथांट मैंट ए और व्क मजशिस जह रिएंट किशनैज अजुआ हम आलिए डियर को परश्छीद कि कि अबिद लाइंट प्छी बेढकल के Champa तो अब ज़र आपको तस्वीरे दिखा देते हैं किस तरीकी से इस्वतंत्र देश्ट है वो बनाए गए हैं अलग हुए हिस्से में जश्न है तो रूसी सेना यहां अपने हिस्से से एंट्रे कर चुकी है यूएन में सभी देशों ने अपना पक्ष रखा और भारत ने अब तो तो के कह दिया कि वो शांती से मसला सुलजाने के पक्ष में रूस पहले तो यूकरेन के दो टुकड़े करता है फिस शांती सेना दोनों इलाकों में भेज रहा है और रूस की इस गुस्ताकी ने देश भर में करारी चोट पहुँचाई है यूएन में एहम बैठक हुई तो अमेरिका से लेकर प्रांस, जर्मनी, बृटेन तक ने जूस को सीधी जेताबने देकर यूदी के बादलों को गहना कर दिया है शन्रचाइबा ऑरोक के 마지막 και लूस केकर ग्याग ड। इमंस की प्रांस भास्टाइब श्कत्तव में एकर्ण संवां सुनादेरे भ्यूग जलोष के लिजे सेना में और हुए जोड़ा जा रहा है यानि सियास्त इसमें फरपूर हो रही है देखिए बीजेपी अध्यक्ष जेपी निर्डा ने आज तक से एक्स्क्रूस बात्चीत में तमाम मुद्दों पर बात की पूरा इंटेव्यू देखिए राहुल कवल के साथ रात 9 बजे पहले करनाटक विवा निया ने इस पर तैक करेगा और बाराल सम्विदान के अदार पर चलता है इस तरीके से नहीं चलता है और हम लोगों ने उत्रप्रदेश के चुनाव में विकास को मुद्दा रखा है हम लोगों के ले लोग उचालने की कोशिश कर रहे हैं बट फुर भारतीय जंता पार् कुछ लोग हवा देने की कोशिश कर सकते हैं लेकिन चुनाव विकास और सुरक्षा पर होगा हिंदुत्र के एक एक एक्टिविस्ट है हरशा बीस फरवरी को उनकी शिंबोगा में मौत होती है और वो हिजाब के खिलाफ मुखालफत कर रहे थे और सवाल ये उठा कि क्या जो उन्होंने हिजाब को लेके प्रोटेस्ट किया क्या उनकी इसी वजह से हत्या हुई आप ब जो लोग इसमें responsible हों के खिलाफ action होगा ऐसी चीजें जब आती हैं तो sentiments high होती है as a responsible political party we have to see to it that we do not take law and order in our own hands and believe in the system and system is going to take care of it और हम सब लोगों को ये कहते हैं कि जब हमने जब भावू को करके भावनाओं के आधार पर हम अपने sentiments को heighten करें और जिससे समाज में एक गलत वातावन पैदा हो इसको हम कभी भी इजाज़त नहीं देते हैं शांती बरकरा रखना, patience रखना, law पर विश्वास करना, कानून पर विश्वास रखना और कानून के implementing agencies पर विश्वास रखना इस पर हमेशा जोड देते हैं चौधे दौर के मद्दान से पहले UP में आतंगबाद पर घमासान चड़ गया है पी-म ने एमदाबाद दमाके को साइकल से जोड दिया, अब बयानबाजी साइकल पर सवार हो गई है और अखलेश के जिन्ना वाले बयान से हिंदू-मुसल्मान विवाद उठा था अब ये हिजाब होते हुए आतंगबाद तक पहुँच गया मसले बदल रहे हैं, लेकिन मुद्दा वही है जिन्ना पाकिस्तान, दंगा पलाएन, असी बीज, अब बाजान से होते हुए यूपी का प्रचार यूद्ध, आतंगवाद और साइकल तक आ गया अहमदाबाद धमाके के फैसले के तार आजमगड से जुड़े, तो चुनावी फिजा ही बदल गई चौथे दोर के चुनाव से पहले अब तो आतंग से परहार है, बयानों की बौचार है आजमगड में एक आतंगवादी तो भादी किसला जो पाया है, उसका अप्पा समाजवादी पार्टी का प्रचारक है आजमगड में जब से जनता के बीच में भारती जनता पार्टी के खिलाब 440 बॉल्ड का करेंट चला ये भारती जनता पार्टी नहीं समझभा रही है और आपने इनके बेयान देखे होंगे, जिनके जिन नेताओं की भाषा बदली है, वो जनता का समर्थन नहीं पा रहे हैं और इस बार जनता ने भारती जनता पार्टी की खटिया खड़ी कर दी है कभी हर्दोई में अखलेश ने जिन्ना का महिमा मंदन किया था उसी हर्दोई से प्रधान मंतरी ने अखलेश की पार्टी के सिंबल साइकल पर सबसे बड़ा प्रहार किया यहां समाजवादी पार्टी का जो चुनाव सिंबल है ना उनका चुनाव का निशान है ना दो शुरू में जो बम धमाके हुए वो सारे के सारे बम धमाके उन्होंने बम साइकल पर रखे हुए थे अब देखिए साइकल पर बम रखे हुए थे और जहां लोग सब जीव अगेरे खरी निगले आते हैं वहीं साइकल पार्ट करके से तले गए थे और एक समाए चारों सरफ यह साइकल ओपर रखे हुए बम धमाके भूटे आतंक वाला बयान साइकल पर सवार हुआ तो बयानों की रेस लग गई प्रियंका ने फिजूल बयान बताया तो शाह के निशाने पर कॉंग्रिस भी आ गई हवाई अड़े आज क्यों खुल रहे हैं आपने PSU क्यों बेचे उनी से तो रोजगार मिलता है यह जो तमाम चोटे दुकांदार आपको दिख रहे हैं यह चोटे जो गया पारी है इनकी कमर क्यों तोड़ी है अपने अपनी पॉलिसी से इनका जवाब दीजिए न यह परिवारवादी पार्टियां देश और दुमिया का लोग तंत्र पर धबा है परिवारवादी पार्टियां उत्रप देश का देश का भान नहीं करते हैं इन्होंने 5 साल में गुंडा और माप्याओं से गरीब की जमिन कर जाने का का था सवाल उठ सकता है कि यूपी चुनाव में 13 साल पुराने धमाके का क्या काम एहमदबाद सिरियल धमाके 2008 में हुए 13 साल बाद फैसला आया तो तार आजमगर से जुर गया धमाके के एक दोशे मुहमद सैफ के पिता के साथ शादाब के साथ अखले श्यादब की तस्वीर आ गई फिर तो बीजेपी ने इसे चुनावी पिछ बनाने में देर नहीं लगाई जिर साइकीलों पर बैंड करके जगए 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 भी स्पोर्ट होते हैं बॉम्बादी होती थी उन साइकीलों को तो संचर ही कर दे रहेंगे उसको नहीं लगाई अभी तो सिर्फ तीन चरनों के वोठी इवियम में बंद हुए हैं आजम गढ़ में आखरी दोर यानी सात्मे दोर में चुनाव है ऐसे में आतंकवाद और रास्ट्रवाद चुनावी दंगल में चाया रहेगा अब देखना है कि अखलेश कोई डाउं चलते हैं या फिर बीजेपी के पसंदीदा खाड़े से दूरी बनाए रखते हैं लखनों सिकुमार अभिशे के साथ आज तक व्योरो बात उत्राखंड के चंपावत की जहां एक हाथसे में 11 लोग की जन चली गई है सभी लोग शादी समारों से लौट रहे थे गाड़ी उनकी खाई में जा गिरी है SDRF की टीम राहत और बचाव की काम में जुटी हुई हाथसा तड़के करीब चार बजे हुआ है रधान मंत्री ने इस पूरे हाथसे पर दुख प्रकट किया है चंपावत की एगटना तफ्रीरों में आप देख सकते हैं रेष्टी ओपरेशन जारी है इस खाई में ये वाहन गिर गया है फिलाल एक और एक ग्यारम में आज के लिए बस इतना है आप देखते रहेए आज तक